नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्नसेन भारती। इस समय की जो सबसे बड़ी खबर है वो JDU से निकलकर सामने आ रही है। बताया जा रहा है कि JDU जो है अपना विस्तार करना चाहती है, वो बिहार से बाहर आकर अपना पांव पसारना चाहती है, यानी कि बिहार से बाहर वो अपनी राजनीति में सक्रिय होना चाहती है। ऐसे में नीतीश कुमार के बारे में यह कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार एक बार फिर से सियासत में एक्टिव हो गए हैं। यह पूरा मामला तब शुरू हुआ जब JDU के राष्ट्रीय प्रधान महासचिव केसी त्यागी की मुलाकात ओम प्रकाश चौटाला से हुई और यह पूरा मामला तब और बिहार की सुर्खियों में गरमाने लगा जब ओम प्रकाश चौटाला की और केसी त्यागी की दो घंटे तक लगातार बात हुई और यह बात जो है शुक्रवार को हुई है। कहा जा रहा है कि इस बातचीत के दौरान ये दो घंटे की जब बातचीत हुई उसमें ओम प्रकाश चौटाला की सीएम नीतीश कुमार के साथ भी बातचीत हुई है, जिसमें ये कहा जा रहा है कि सीएम नीतीश कुमार ने ओम प्रकाश चौटाला से उनके स्वास्थ्य को लेकर हाल चाल जाना है। हालांकि केसी त्यागी ने जब मीडिया से बात करते हुए कहा, तो उन्होंने कहा कि सिर्फ स्वास्थ्य को लेकर हाल चाल जाना गया है, इसका कोई राजनीतिक मायने मतलब ना निकाला जाए। लेकिन बिहार की सियासत में हर वो एक दूसरे नेता की जब मुलाकात होती है तो उसकी राजनीतिक सियासत के अलग मायने और मतलब निकाले जाते हैं और निकाले जाने भी चाहिए, क्योंकि सियासत में सब कुछ जो दिखता है वो होता नहीं है। ऐसे में अब कहा जा रहा है कि ओम प्रकाश चौटाला और नीतीश कुमार के साथ जो फोन पर बातचीत हुई है उससे यह अंदाजा लगाया जा रहा है कि JDU जो है हरियाणा में चुनाव मैदान में उतर सकती है। आपको अगर हम कुछ दिन पहले, यानी कि अगर पिछले हम JDU के अगर सीएम नीतीश कुमार के और ओम प्रकाश चौटाला के अगर हम सियासी अगर हम दिनों को देखें तो जब केंद्र में दोनों मंत्री थे तब दोनों की सबसे ज़्यादा करीबियां हुआ करती थी। बिहार में भी कई बार ओम प्रकाश चौटाला सीएम नीतीश कुमार के मुख्यमंत्री रहते हुए वो आए हैं और यहाँ पे एक अन्य मार्ग में दोनों का लंबे समय तक प्रवास भी हुआ है। तो ऐसे में ये कहा जा रहा है कि JDU अपना विस्तार करना चाहती है और वो हरियाणा में चुनाव मैदान में उतरना चाहती है। इससे पहले भी हमने देखा था पश्चिम बंगाल, झारखंड, अब उत्तर प्रदेश में भी JDU जो है अपने उम्मीदवार उतारने की बात कर रही है। ऐसे में सीएम नीतीश कुमार के एक साथी ओम प्रकाश चौटाला के साथ JDU का गठबंधन हो सकता है। ऐसे में हरियाणा में JDU चुनाव मैदान में उतर सकती है। अगर हम इधर JDU के बिहार की सियासत को देखें तो यहाँ पे राष्ट्रीय अध्यक्ष को लेकर थोड़ी खींचतान जारी है। इसमें आरसीपी सिंह के मंत्री बन जाने के बाद से कहा जा रहा है कि उनसे राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद जो है वो छीना जा सकता है। ऐसे में ललन सिंह और उपेंद्र कुशवाहा के दोनों के नामों की चर्चा बहुत तेजी से चल रही है। ऐसे में इस महीने के लास्ट तक राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होनी है, उसमें यह तय हो जाएगा कि राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन होंगे। तो इसी दिन शायद यह भी तय हो जाए कि हरियाणा को लेकर JDU की क्या स्थिति है। तो बिहार की सियासत को और भी अच्छे से जानने के लिए बने रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।